मूवी स्टार्ट होती है 1919 में, जहाँ पर हम एक circus को देखते हैं। ये circus एक सिटी से दूसरी सिटी में शिफ्ट हो रहा था। बहुत ही लंबा सफ़र तय करने के बाद जब ये नई सिटी में पहुँचता है तो यहाँ पर रुककर कुछ दिनों तक circus प्ले होने वाला था। साथ ही हम दो बहन भाइयों को देखते हैं, जिनका नाम Joe और मिली है। पता चलता है कि इनके डैड आज circus वापस आ रहे हैं, जिसका नाम Holt था। वो एक कैप्टन था आर्मी में, बट एक वॉर में उसका हाथ बहुत ज़्यादा जख्मी हो गया था, जिसके बाद उसने प्लान किया कि वो circus वापस ज्वाइन करेगा। अब circus वापस आने पर Holt सबको thank you बोलता है कि उसकी गैर मौजूदगी में सबने दोनों बच्चों का बहुत ख्याल रखा। यहाँ पर वो सारे circus के फ्रेंड से मिलता है। इनमें circus का ओनर Max भी था। वो दिखने में तो बहुत गुस्से वाला लगता था, पर दिल का बहुत ही अच्छा था। जब वो देखता है कि Holt वापस आ गया है तो वो बहुत खुश होता है, जिसके बाद वो Holt को अपने ऑफिस में बुलाता है। यहाँ हमें पता चलता है कि Holt की वाइफ पहले circus में ही काम किया करती थी, बट एक फ्लू की वजह से उसकी डेथ हो गई, जिसके बाद circus की पॉपुलैरिटी बहुत कम हो गई थी। Holt यहाँ पर Max से कहता है कि मुझे मेरे घोड़े वापस कर दो, मैं एक बहुत ही अच्छा सा शो करूंगा। बट Max उसे बताता है कि मैंने तो घोड़े बेच दिए और उनकी जगह पे एलिफेंट्स ले लिए हैं। Max उसे बताता है कि खर्चे बहुत ज्यादा हो गए थे और यही तरीका था खर्चों को कम करने का। इसके बाद वो Holt से कहता है कि तुम्हारी न्यू जॉब इन हाथियों का भी ध्यान रखना है। इसके बाद वो Holt को साथ लेके जाता है और एक elephant दिखाता है और बताता है कि इसका नाम Dumbo है और इसका एक नया बेबी आने वाला है। Holt थोड़ा अपसेट होता है और वापस अपने टेंट में चला जाता है। यहाँ पर उसकी थोड़ी सी बहस होती है अपनी बेटी से, जहाँ पर वो अपनी बेटी से कह रहा था कि तुम्हें भी कोई टैलेंट सीखना चाहिए ताकि तुम भी circus में पार्टिसिपेट कर सको। पर उसकी बेटी मिली उसे बताती है कि मेरा इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं, मैं साइंटिस्ट बनना चाहती हूँ और इसको मैं पूरा करने के लिए बहुत मेहनत करूंगी। सुबह होती है तो Holt अपने बच्चों के साथ जाता है elephant देखने के लिए। यहाँ पर बच्चे नोटिस करते हैं कि एक वर्कर Dumbo के साथ बहुत बदतमीजी और रूडली बिहेव कर रहा है। वो अपने टेंट से बाहर नहीं आना चाहती थी, बट वो वर्कर उसे बहुत फोर्स करता है कि किसी भी तरीके से बाहर आओ। फिर अंदर कुछ हलचल होती है। Holt देखता है कि Dumbo का बेबी दुनिया में आ चुका है। यहाँ पर Max भी आता है और वो इस baby elephant को देखकर बहुत खुश होता है। जब ये बेबी थोड़ा क्लीन होता है तो पता चलता है कि इसके कान बहुत ही ज्यादा बड़े हैं। यहाँ पर वही वर्कर आकर इसको तंग करने लगता है और इसका मजाक भी उड़ाता है। जब Dumbo देखती है कि उसके बेबी को छेड़ा जा रहा है तो वो बहुत ही ज्यादा फ्यूरियस हो जाती है। Max भी बेबी को देखकर कहता है कि ऐसा अजीब सा elephant हमारे circus का नाम खराब करेगा। इसके बाद Max Holt से कहता है कि ये सिचुएशन किसी भी तरीके से हैंडल कर लो। दूसरी तरफ यहाँ पर हम देखते हैं कि कैसे दोनों बच्चे एलिफेंट्स का प्यार देखकर बहुत खुश होते हैं और अलग से उस baby elephant को देखने भी जाते हैं। उनको पता चलता है कि इसके कान बहुत बड़े हैं, जिसकी वजह से ये देख नहीं पा रहा। अब वो baby elephant देख सके तो ये लोग इसे समझाने की कोशिश करते हैं कि वो अपने ईयर्स को ब्लो करे, बट उसे तो ये नहीं आता था।
जिसके बाद ये दोनों फेदर्स को ब्लो करके उसे सिखाते हैं कि कैसे ब्लो करना है। यहाँ पर जब baby elephant blow करने की कोशिश कर रहा था तो एक फेदर उसकी नोज में चला जाता है, जिसके बाद उसे बहुत ही ज्यादा छींकें आती हैं। यहाँ पर छींकने के बाद वो अपने बड़े से ईयर्स के साथ थोड़ा सा उड़ने लगता है। ये चीज देखकर दोनों बच्चे बहुत ज्यादा हैरान होते हैं। ये दोनों बच्चे फौरन जाते हैं अपने डैड के पास ताकि उन्हें बता सकें कि ये baby elephant तो उड़ सकता है, बट Holt को लगता है कि ये दोनों मजाक कर रहे हैं, जिसके बाद वो इन दोनों को मना करता है कि उस baby elephant से दूर रहना। यहाँ पर Max Holt के पास आता है और उसे एक नकली हाथ देता है ताकि उसे फील ना हो कि उसका हाथ नहीं है। अब रात होती है और शो होने वाला था। यहाँ पर Holt बड़े elephant को भी लेकर आता है और उस baby elephant को भी। उस baby elephant के कानों को एक कपड़े के साथ छुपाया हुआ था Holt ने। जब पब्लिक इतने क्यूट से baby elephant को देखती है तो सभी बहुत ज्यादा खुश होते हैं। यहाँ पर ये baby elephant भी देखता है एक लेडी को जिसके हैट के ऊपर फेदर लगा था। उसे वही ट्रिक याद आती है जो कि दोनों बच्चों ने उसे सिखाई थी और वो अपनी ट्रंक से उसको अंदर सक करता है। इसके बाद उसे जोर की छींक आती है और वो ऐसे ही राज अपना खोल देता है। अब इस छींक की वजह से baby elephant अपने बोर्ड के साथ जाकर टकराता है जहाँ पर उसका नाम लिखा था, जो कि रीअरेंज होकर बन जाता है ईयर बेबी Dumbo और इसका ये नाम बन जाता है। सारी पब्लिक अब इसके बाद उसे Dumbo बुलाने लगती है और उसका बहुत मजाक उड़ाती है। इसके बाद सारे लोग इसमें पीनट्स फेंकने लगते हैं। बाकी elephant जब ये देखते हैं तो सबको बहुत गुस्सा आता है। यहाँ पर Dumbo की मॉम भी पहुँच जाती हैं क्योंकि वो अपने बेबी को बचाना चाहती थी। Holt बहुत कोशिश करता है कि किसी तरीके से Jumbo को रिलैक्स करे, बट वो बहुत ही ज्यादा फ्यूरियस थी। यहाँ पर फिर से एक वर्कर आता है उसे कंट्रोल करने के लिए और इसके बाद तो यहाँ पर Jumbo बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं आ रही थी। सारे लोग डर कर यहाँ से भागने लगे थे। Jumbo के गुस्से की वजह से वहाँ का टेंट का एक पिलर उसी वर्कर पे गिर जाता है। बाद में हम देखते हैं कि लोग बाकी सारे बच चुके हैं और बेबी और Jumbo भी सेफ हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि इसी सब की वजह से Jumbo को अलग बंद कर दिया गया है और Max उस ओनर को वापस कर देता है जिसे उसने Jumbo को खरीदा था कि ये तो बहुत ही ज्यादा फ्यूरियस एनिमल है। अब मॉम के जाने के बाद Dumbo बहुत ही अकेला हो गया था। जब रात होती है तो दोनों बच्चे जाते हैं Dumbo से मिलने के लिए और उसे समझाते हैं कि हम समझ सकते हैं कि मॉम ना हो तो कैसा फील होता है, और ये दोनों समझ जाते हैं कि इसकी वीकनेस एक फेदर है। यहाँ पर दोनों बच्चे प्लान करते हैं कि उन्हें किसी भी तरीके से शो में पैसे जोड़ने होंगे ताकि इसकी मॉम को दोबारा वापस लाया जा सके। अब शो स्टार्ट होता है तो Max Dumbo से कहता है कि वो एक क्लाउन सा बने जहाँ पर फायर फाइटर की तरह वो बाकी सारी आग को बुझाएगा। यहाँ पर छोटी छोटी सी आग लगी हुई थी और जब भी Dumbo उस पे पानी फेंकता था पीछे से एक वर्कर उस आग को बुझा देता था। ये एक ट्रिक थी और लोग उसे देखकर बहुत ही ज्यादा एंजॉय कर रहे थे। यहाँ पर हम देखते हैं कि एक क्लाउन गलती से आग को तेज कर देता है और Dumbo ऊपर ही फंस जाता है। अब मिली जब ये देखती है तो समझ आती है कि उसे Dumbo की हेल्प करनी होगी। वो ऊपर जाती है उसे एक फेदर देने के लिए ताकि वो उड़ के नीचे आ सके। आसपास थोड़ी आग ज्यादा ही हो गई थी। यहाँ पर मिली भी लैडर से नीचे गिरती है और नीचे पड़े पानी में गिर जाती है। ऊपर जो प्लेटफॉर्म था उस पर Dumbo का वेट भी ज्यादा टिक नहीं पाता, जिसके बाद वो प्लेटफॉर्म भी गिरता है और Dumbo भी नीचे आने लगता है। पर इससे पहले कि वो नीचे गिरता, वो उसी फेदर को यूज करता है और अपने ईयर्स की वजह से उड़ने लगता है। अब ये ट्रिक देखकर सारे लोग बहुत ही ज्यादा खुश भी होते हैं और बहुत ज्यादा हैरान भी। अब baby elephant Dumbo के उड़ने की न्यूज़ हर जगह बहुत जल्दी पहुंच जाती है, यहाँ तक कि Max का circus बहुत ही फेमस हो जाता है। दूर दूर से लोग आते हैं सिर्फ Dumbo को देखने के लिए। ये न्यूज़ इतनी जल्दी ट्रेवल करती है कि Dreamland के ओनर तक पहुंच जाती है। Dreamland एक बहुत ही बड़ा circus था। इसके बाद यहाँ का ओनर फौरन Max से मिलने के लिए आता है और Max ये बात समझ आता है कि इसका पर्पस सिर्फ इतना है कि ये Dumbo को खरीद ले। इसके बाद Max उसे क्लियरली बताता है कि वो किसी भी हाल में Dumbo उसे नहीं देगा। इसके बाद Max उस ओनर को मिलवाता है Dumbo से। जब वो Dumbo को देखता है तो Max को बताता है कि तुम इसे यहाँ पर फुली यूज नहीं कर रहे, तो अगर तुम Dreamland में पार्टनरशिप कर लो तो तुम्हें बहुत फायदा होगा। Max जब ये सुनता है तो वो समझ जाता है कि ये ऑफर अच्छी होगी, क्योंकि वो ओनर कह रहा था कि यहाँ के सारे वर्कर्स को वो घर भी लेकर देगा और Dreamland इन सब की लक ही बदल देगा। इसके बाद Max मान जाता है और ये सारी चीजें पैक करके ये लोग Dreamland पहुंच जाते हैं। वहाँ जाकर देखते हैं कि ये तो बहुत ही बड़ा सा circus है, यहाँ पर तो बहुत सारी चीजें थी। यहाँ पर Dumbo को एक अलग जगह पर रखा जाता है, जिसके बाद Holt की फैमिली को एक बहुत ही बड़ा घर दिया जाता है जो कि एक फाइव स्टार होटल से कम नहीं था। इसके बाद यहाँ का ओनर Holt को एक बहुत ही डिफरेंट सी जगह भी देता है जहाँ पर वो अपने सारे एक्ट कर सकता है, बट इससे पहले उसे Dumbo से वही ट्रिक करवानी होगी उड़ने वाली। Holt इस बात के लिए मान जाता है, बट यहाँ का ओनर उसे कहता है कि इस ट्रिक के ऊपर Dumbo को अपनी एक आर्टिस्ट को भी बिठाना होगा और इसके लिए इसकी ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी जाए। अब Holt अपने बच्चों के साथ रेडी हो जाता है और Dumbo की ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है। बहुत ही ज्यादा मुश्किलों के बाद Dumbo उस आर्टिस्ट के साथ बहुत कंफर्टेबल हो जाता है और इसके बाद वो उस आर्टिस्ट के साथ ही उड़ने लगता है। जब यहाँ का ओनर ये सब देखता है तो वो समझ जाता है कि अब बहुत सारे पैसे आने वाले हैं। अब बहुत सारे दिन गुजर जाते हैं और ग्रैंड ओपनिंग का डे आ ही जाता है, जहाँ पर बहुत सारे लोग जमा हुए हुए थे सिर्फ Dumbo को देखने के लिए। Dreamland का ओनर यहाँ Max को एक बैंक मैनेजर से भी मिलवाता है जो कि इस शो के बाद डिसाइड करेगा कि उसने Dreamland में इन्वेस्ट करना है कि नहीं। अब यहाँ पर शो में एक ग्रैंड ओपनिंग होती है जिसके बाद बहुत सारे प्लेस भी होते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि एक प्लेटफॉर्म के थ्रू Dumbo को एक हाइट पर पहुँचा दिया गया है और वो आर्टिस्ट भी अपने ही स्टाइल में वहाँ तक पहुँच जाती है। अब इस सब के बीच में Holt देखता है कि यहाँ पर तो सेफ्टी नेट्स ही नहीं लगे।
ये सब तो यहाँ के ओनर का प्लान था, क्योंकि वो इस सबको बहुत डेंजरस शो करना चाहता था। शो स्टार्ट होता है और हम देखते हैं कि Dumbo को एक फेदर देती है वो आर्टिस्ट, बट वो फेदर Dumbo से स्लिप होकर नीचे गिर जाता है, जिसके बाद Dumbo झुकता है उसको पकड़ने के लिए। और इसी सब के बीच में वो आर्टिस्ट Dumbo के ऊपर से स्लिप होकर नीचे गिर जाती है। यहाँ पर Holt ने एक रोप रखी थी और वो किसी तरीके से उस रोप की मदद से बच जाती है। अब Dumbo उस प्लेटफॉर्म पे अकेला था और वो स्लिप हो रहा था। यहाँ पर Dumbo डर कर आवाजें देने लगता है। हम देखते हैं कि Jumbo जो कि इसी एरिया में बंद थी, वो अपनी बेबी की आवाज सुन लेती है। यहाँ पर Jumbo भी Dumbo को आवाज देती है, जो कि Dumbo सुन लेता है, जिसके बाद अपने पास पड़े हुए फेदर को वो यूज करता है और उड़ने लगता है। लोगों को लगता है कि शायद शो स्टार्ट हो गया है, पर बजाय इसके कि Dumbo वहीं पर रहता, वो बाहर निकल जाता है, क्योंकि वो तो अपनी मॉम के पास जाना चाहता था। इतनी देर में यहाँ Dreamland का ओनर आता है और Dumbo को वापस ले जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि दोनों बच्चे समझ जाते हैं कि ये एलिफेंट कोई और नहीं बल्कि Dumbo की मॉम है। Dreamland का ओनर बताता है Max को कि कैसे उस बैंक मैनेजर ने इन्वेस्ट करने से मना कर दिया है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Holt ओनर के पास जाता है और उसे बताता है कि Dumbo को अपनी मॉम से मिलवा देना चाहिए, बट ये ओनर इस बात को नहीं मानता, जिसके बाद वो अपने वर्कर्स को बताता है कि जाकर Jumbo को मार दे। इसके बाद दोनों बच्चे और Holt उसे समझाने की बहुत कोशिश करते हैं, बट वो इन दोनों से झूठ बोलता है और बताता है कि Jumbo तो सिर्फ कुछ दिनों के लिए कहीं जा रही है। ये बात Max तक भी पहुंच जाती है, जिसके बाद वो यहाँ के ओनर को समझाने के लिए उसके ऑफिस में जाता है। ऑफिस में जाकर Max को पता चलता है कि यहाँ के ओनर ने उसके बाकी सारे वर्कर्स को तो जॉब से निकाल दिया है, जिसके बाद वो Max को कहता है कि ये न्यूज़ बाकी सबको भी जाकर दे दो। इवन के यहाँ की आर्टिस्ट भी Holt को बताती है ये सारी बात, जिसको सुनकर Holt बहुत ही ज्यादा उदास होता है। वहाँ का एक और आर्टिस्ट भी आकर इनको बताता है कि कैसे अब Jumbo को मारने लगे हैं ये लोग। अब ये सारी बात सुनने के बाद Holt बहुत सोचता है और वो प्लान करता है बाकी सारे लोगों के साथ मिलकर कि किसी भी तरीके से Dumbo की मॉम को तो हम बचा लेंगे। और ऐसा लगता है कि शायद Dumbo को भी ये सारी बात समझ आ रही थी। नेक्स्ट डे यहाँ पर एक और शो था, जिसको देखने के लिए दोबारा से वो बैंक मैनेजर भी आया हुआ था। यहाँ पर हम समझ जाते हैं कि कोई प्लान जरूर चलेगा। यहाँ पर एक वर्कर एक ट्रक लेकर आता है, जिसमें Dumbo को बिठाकर वो एग्जिबिट में लेके जाएगा। यहाँ पर हम एक और आर्टिस्ट को देखते हैं जो कि मिस अटलांटिस थी। वो यहाँ के गार्ड्स को बेवकूफ बनाती है, जिसके बाद बाकी सारे लोग उस एग्जीबिशन के अंदर चले जाते हैं। ये सारे लोग वहाँ की लाइट्स ऑफ कर देते हैं और ट्रक में चढ़ जाते हैं, जिसके बाद ये बाकी सारे लोगों को बेवकूफ बनाकर उस ट्रक को वहाँ से बाहर ले जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि नील दोबारा से उस आर्टिस्ट को सारा प्लान समझाता है, जिसके बाद वो Dumbo के साथ रेडी हो जाती है प्लेटफॉर्म पे। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब यहाँ के ओनर को भी ये सारी न्यूज मिल गई है और वो कहता है कि हर जगह के गेट्स बंद कर दिए जाएं ताकि वो ट्रक कहीं बाहर ना निकले। इसके बाद हम देखते हैं कि Holt एक टेंट के ऊपर चढ़ गया है, जिस टेंट के अंदर Dumbo और वो आर्टिस्ट थी। वहाँ पर वो एक बहुत बड़ा सा होल बनाता है ताकि यहाँ से Dumbo बाहर फ्लाई कर दे। हम देखते हैं कि टेंट के अंदर उस आर्टिस्ट के साथ Dumbo फ्लाई कर रहा है। हम देखते हैं कि ये दोनों अब उड़ते उड़ते टेंट से बाहर आ गए हैं, जिसके बाद ये लोग कंट्रोल टावर तक पहुंचते हैं।
और बाकी सारे गेट्स को ओपन करते हैं ताकि जिस ट्रक के अंदर Dumbo की मॉम है वो बाहर निकल सके। Dumbo यहाँ पर एक लीवर खींचता है जिससे बाकी सारी लाइट्स यहाँ circus की चली जाती हैं। अब इसको चेक करने के लिए यहाँ का ओनर खुद ही उस कंट्रोल टावर पे जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि Dumbo तो उस आर्टिस्ट के साथ उड़ गया है। ये ओनर यहाँ पर आकर हर तरह के लीवर को खींचने लगता है क्योंकि उसे समझ नहीं आ रही थी कि क्या करना है और इसी सब की वजह से यहाँ पर बहुत ज्यादा आग लग जाती है। Holt अपने एक हॉर्स पर बैठता है और अपने बच्चों को ढूंढने लगता है। वो देखता है कि वो कहीं भी नहीं मिल रहे और उसके बाद उसकी नजर पड़ती है एक वर्कर पे जो कि उनके बच्चों के पीछे भाग रहा था। अब Holt उस वर्कर को भगा देता है अपने हॉर्स के थ्रू। इसके बाद हम देखते हैं कि नील और उसके दोनों बच्चे यहीं पर फंस चुके हैं आग में। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि आर्टिस्ट Dumbo को लेकर उस शिप तक पहुंच गई है जिसमें उसकी मॉम Jumbo थी, पर यहाँ पर इनको ख्याल आता है Holt और उसकी फैमिली का, जिसके बाद Dumbo उड़ते उड़ते वहाँ पर पहुँच जाता है उनके पास। Dumbo अपनी ट्रंक में बहुत सारा पानी भरता है और उनके पास जाता है ताकि उनको सेफली बाहर ला सके। अब ये सब लोग तो सेफली बाहर आ चुके थे। हम देखते हैं कि यहाँ के ओनर का Dreamland तो पूरा तबाह हो चुका है और वो जो बैंक मैनेजर था उसने Max के साथ डील कर ली थी। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Dumbo अपनी मॉम की शिप तक पहुंच चुका है, जिसके बाद ये दोनों जाने लगे थे इंडिया। यहाँ पर Holt और उसकी फैमिली भी पहुंच जाती है और वो सब लोग मिलकर इसको गुड बाय कहते हैं। इसके बाद एंड में हम देखते हैं कि Max ने एक बहुत बड़ा सा circus खोल लिया है जहाँ पर वो अब एनिमल्स को यूज नहीं करता। यहाँ पर हर कोई अपना काम बहुत अच्छे से कर रहा है। मिली ने भी अपना ड्रीम पूरा कर लिया जहाँ पर वो अपने इन्वेंशंस लोगों को दिखाती है। Holt भी उस आर्टिस्ट के साथ मिलकर बहुत सारे ट्रिक्स करता है। इसके बाद हम इंडिया का एक सीन देखते हैं जहाँ पर Dumbo अपनी मॉम के साथ बाकी बहुत सारे एलिफेंट्स के साथ एंजॉय कर रहा है। एंड सीन में वो उड़ता है और ऐसे ही मूवी एंड हो जाती है।